इस वीडियो में मैं आपको अपने देश के 5 सबसे ताकतवर फूट के बारे में बताऊंगा और एक चीज मैं आप लोग को और बता दू कि जिन फूट के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ यह हमारे पहलवानों की regular diet में include है मतलब अगर आपको अपने पहलवानों की तरह ताकतवर सरीर चाहिए बलवान सरीर चाहिए तो आप लोग इन 5 foods को अपने diet में include कर लेना तो पहला है मूंग या मूंग की दाल 100 ग्राम मूंग की दाल में 24 ग्राम protein होता है आप खड़ी मूंग को भिगो कर खा सकते हैं या दाल बना कर खा सकते हैं आपको 50 ग्राम मूंग की दाल को अपने diet में include करना है दूसरा है केला यह all season fruit है workout से पहले आपको 2 केला और workout के बाद आपको 4 केला खाना है कभी भी energy की कमी नहीं रहेगी एक बात में आप लोग को और बता दूँ कि अगर आप लोग daily workout करते हो वो भी heavy workout करते हो तो आपकी body को 32-36 calorie की जरूरत पढ़ती है अपनी energy maintain रखने के लिए और एक average size के केले में 110 calorie तक energy होती है अगर आप दिन भर में 6 केले खा रहे हो तो इसका मतलब आप 660 calorie अपने body में intake कर रहे हो मतलब आपको दिन भर में जितने calorie की जरूरत है उसका 20% सिर्फ केले से ही मिल जा रहे तो इससे बढ़िया क्या बात होगी तीसरा है नारियल पानी ये हमारे दिमाग को ठंडा रखता है इसमें प्रचूर मात्रा में electrolyte होता है जो हमें पूरे दिन energetic बनाए रखता है जिन या देशी कसरत करने से एक घंटा पहले नारियल पानी पीने से हमारी body energetic और hydrated रहती है एक बात और जिनको कब्ज की समस्या है वो लोग नारियल की ताजी गड़ी खाएं चौथा है बादाम बादाम खाने से stamina बिल्ट होता है बादाम को पीस कर उसका पेश्ट बना लो और दूद में मिला कर पीओ तो कभी भी ताकत के लिए किसी और चीज की जरूरत नहीं पड़ेगी ये पहलवानों का फेवरेट है अखाडों में इसे बादाम का रगड़ा कहा जाता है जो कि पहलवान वर्क आउट के बाद पीते हैं पांचवा है देशी गाय का घी अगर इसके फायदों के बारे में बताना सुरू कर दूँ तो आदे घंडे की वीडियो बनानी पड़ जाएगी बस इतना जान लो कि अगर दुनिया में सबसे ज़्यादा ताकत किसी चीज में है तो वह है देशी गाय का घी एक चमच देशी घी आप दाल में सबजी में रोटी पर लगा कर खाओ आपको 24 घंडे के अंदर अंदर इसका रिजर्ट दिख जाएगा तो भाई अगर आप लोग भी पालवानों की तरह ताकतवर सरीर चाते हैं अच्छे मसल्स चाते हैं तो इन पांचों फूट को अपनी डाइट में इंक्ल्यूड कर लो और रेगुनर बेसिस पे खाना सुरू कर दो तो भाई आज के वीडियो में इतना है अगर वीडियो प अशकाड़ चाते हीं